So welcome back to seminary classes. तो जैसा कि आप लोगों का डिमांड था कि chemical reaction का वन शॉट वीडियो बनना चाहिए, तो मैं लेके आ गया हूँ chemical reaction का वन शॉट वीडियो। तो पूरे वीडियो को ध्यान से देखना है और कॉपी और पेन निकाल लेना है ताकि बारी बारी से आप पूरे कंसेप्ट को नोट कर सके। और यकीन मानिए पूरे एक पेज में पूरा आपका एक चैप्टर जो है chemical reaction इक्वेशन पूरा का पूरा जो है समा जाएगा। तो आप लोगों को ध्यान से देखना है और वीडियो को लास्ट तक देखना है और अच्छा लगे तो अपना ज़रूरी फीडबैक कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग डेफिनेशन देखेंगे। तो chemical reaction क्या होता है? वैसा प्रोसेस जिसमें न्यू सब्सटेंस न्यू प्रॉपर्टीज के साथ फॉर्म होगा, यानी इसमें कुछ नया चीज़ नई खूबियों के साथ बनेगा। जैसे एग्जांपल हाइड्रोजन ऑक्सीजन मिलकर जब वाटर बनता है तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन का जो प्रॉपर्टी होता है वो अलग होता है। हाइड्रोजन का अगर प्रॉपर्टी बात करें तो हाइड्रोजन जो है जलने वाला होता है, ऑक्सीजन क्या करता है जलाने वाला, सपोर्ट करता है कंबशन, और दोनों मिलकर जब वाटर बनता है तो वाटर क्या होता है, वाटर हम लोग जानते हैं न जलता न जलाता है, वो बुझाता है। तो इसमें क्या हो गया, न्यू सब्सटेंस न्यू प्रॉपर्टीज के साथ फॉर्म हुआ। और आगे देखेंगे chemical reaction में होता क्या एक्चुअली। chemical reaction में ओल्ड बॉन्ड्स ब्रेक होते हैं, यानी पुराने बंधन टूटते हैं और न्यू बॉन्ड नई नए बंधन बनते हैं, न्यू बॉन्ड फॉर्म होते हैं। जैसे अभी बताया हाइड्रोजन ऑक्सीजन मिलकर वाटर बना, तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन के बीच का जो बॉन्ड है वो आपस में टूटेगा और टूटने के बाद जाके हाइड्रोजन ऑक्सीजन से जुटेगा और एच टू ओ नया बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा। और आगे देखते हैं दो टर्म आता है इसमें chemical reaction, हम लोग सुनते रहते हैं, रिएक्टेंट और प्रोडक्ट। तो रिएक्टेंट क्या होता है? रिएक्टेंट उसको कहेंगे जो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेगा, भाग लेगा। तो जैसे कि H2 और O2 में H2O बना, तो H2 और O2 क्या रिएक्टेंट है, जिसको हम लोग लेफ्ट साइड रखते हैं chemical reaction में। और दूसरा आता है प्रोडक्ट। प्रोडक्ट क्या होता है, जो chemical reaction कंप्लीट होने के बाद जो फॉर्म होगा, then the substance which produce in a chemical reaction, इसको हम लोग राइट साइड रखते हैं। अब हम लोग देखेंगे टाइप्स ऑफ chemical reaction. तो पहला टाइप्स देखेंगे इंडोथर्मिक, उसके बाद देखेंगे एक्सोथर्मिक। तो इंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक क्या होता है? इंडोथर्मिक इसको कहेंगे वैसा रिएक्शन जिसमें एनर्जी एब्जॉर्ब होगा, एनर्जी क्या होगा, एब्जॉर्ब होगा, यानी एनर्जी एब्जॉर्ब होगा। और एक्सोथर्मिक जिसमें एनर्जी रिलीज होगा, यानी बाहर रिलीज होगा एनर्जी। तो यानी जिस कंटेनर में रिएक्शन होगा वो रिएक्शन क्या हो जाएगा, उसमें अगर हम कंटेनर को छुएंगे तो गर्म हो जाएगा। और इंडोथर्मिक में ठंडा हो जाएगा, तो एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, और एक्सोथर्मिक एनर्जी रिलीज करेगा। और हम लोग देखेंगे कॉम्बिनेशन रिएक्शन। कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या होता है, नाम से पता है, कॉम्बिनेशन मतलब होता है जुड़ना। इसमें दो या दो से ज़्यादा रिएक्टेंट जुड़ेगा, ठीक है, रिएक्ट करेगा और एक सिंगल प्रोडक्ट बनाएगा, यानी कंबाइन करके सिंगल प्रोडक्ट बनाएगा। जैसे ए प्लस बी दो रिएक्टेंट जुड़ा और बना सिंगल एक प्रोडक्ट सी, जैसे H two plus O two मिलकर एच टू ओ बन गया, कार्बन प्लस ऑक्सीजन मिलकर सी ओ टू बन गया, तो उसको कहते हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन। अगला देखेंगे हम लोग डिकम्पोजिशन रिएक्शन। डिकम्पोजिशन में क्या होता है, एक सिंगल रिएक्टेंट, सिंगल रिएक्टेंट क्या होगा, ब्रेक डाउन होगा दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट में। सिंगल रिएक्टेंट क्या होगा, दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट में ब्रेक डाउन। जैसे एक्स कोई रिएक्टेंट है वो दो प्रोडक्ट में टूट गया वाई प्लस जेड में, ठीक है। अब ये भी कई तरह का होता है, जैसे एक हम लोग देखेंगे फोटो डिकम्पोजिशन। फोटो डिकम्पोजिशन मतलब ये भी डिकम्पोजिशन है, लेकिन ये किस प्रेजेंस में होगा, लाइट के प्रेजेंस में होगा, सनलाइट के प्रेजेंस में। जैसे silver chloride silver plus chlorine में टूट गया, ठीक है। और आगे देखते हैं थर्मल डिकम्पोजिशन। थर्मल डिकम्पोजिशन क्या था, वैसा डिकम्पोजिशन है जिसमें हीट दिया जाता है, हीट के प्रेजेंस में जो है ब्रेक डाउन किया जाता है, कैल्शियम कार्बन टूटेगा, calcium oxide plus carbon dioxide में। और देखेंगे जैसे इलेक्ट्रिक डिकम्पोजिशन, इलेक्ट्रिक डिकम्पोजिशन मतलब नाम से पता चल रहा है वैसा डिकम्पोजिशन रिएक्शन जिसमें इलेक्ट्रिक करंट पास करके जो है डिकम्पोजिशन कराया जाता है, यानी सिंगल रिएक्टेंट को दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट में तोड़ा जाता है बाई पासिंग इलेक्ट्रिक करंट। जैसे वाटर को तोड़ेंगे हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन में। और आगे हम लोग टाइप्स देखेंगे। अगला है हमारा डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होता है? वैसा रिएक्शन जिसमें मोर रिएक्टिव एलिमेंट क्या करेगा, लेस रिएक्टिव एलिमेंट को डिस्प्लेस करेगा, यानी ताकतवर कमजोर को हटाएगा और उसके जगह पे बैठ जाएगा। मोर रिएक्टिव एलिमेंट डिस्प्लेस करेगा लेस रिएक्टिव एलिमेंट को, उसको कहेंगे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अब कौन मोर होता है कौन लेस होता है, उसके लिए आपको रिएक्टिविटी सीरीज याद होना चाहिए। अगर आपको रिएक्टिविटी सीरीज नहीं आता है तो आप कमेंट में बता सकते हैं ताकि इसका एक वीडियो स्पेशली डाल दिया जाए। आगे हम लोग देखते हैं double displacement reaction. Double displacement reaction क्या होता है? वैसा रिएक्शन जिसमें आयन का एक्सचेंज होता है रिएक्टेंट के बीच में, यानी रिएक्टेंट जो है आपस में रिएक्ट करता है कैसे, आयन का एक्सचेंज करके और प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करता है। तो याद रखना डबल डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, exchange of ion takes place between reactants. अब ये भी कई तरह का होता है। पहला होता है प्रेसिपिटेशन डबल डिस्प्लेसमेंट, यानी ये भी एक तरह का डबल डिस्प्लेसमेंट जिसमें प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन होता है। किसका फॉर्मेशन? प्रेसिपिटेट का। प्रेसिपिटेट क्या होता है? वो सॉलिड प्रोडक्ट जो रिएक्शन में फॉर्म होता है, ठीक है। तो प्रेसिपिटेशन रिएक्शन वैसा रिएक्शन है जिसमें प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन होता है। अगला हम लोग देखेंगे gas formation reaction. Gas formation क्या है? वैसा रिएक्शन जिसमें गैस का फॉर्मेशन होता है, यानी गैस फॉर्म होता है। तीसरा देखेंगे हम लोग न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, यानी इसमें एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करेगा और सॉल्ट और वाटर का फॉर्मेशन करेगा। याद रखना है न्यूट्रलाइजेशन में एसिड और बेस रिएक्ट करता है और सॉल्ट और वाटर फॉर्म करता है। ये भी तीनों जो देख रहे हैं हम लोग, प्रेसिपिटेशन, गैस फॉर्मेशन, न्यूट्रलाइजेशन, तीनों तीनों जो है डबल डिस्प्लेसमेंट का टाइप्स है। न्यूट्रलाइजेशन में जैसे भी बताया एसिड हो गया H C L, N A O H हो गया बेस, दोनों रिएक्ट करके बनाएगा सॉल्ट प्लस वाटर। क्या बनाएगा? Salt plus water, N A C L salt हो गया, एच टू हो गया वाटर। तो this is called double displacement reaction, precipitation, gas formation और न्यूट्रलाइजेशन। आगे हम लोग देखेंगे रेडॉक्स रिएक्शन। रेडॉक्स मतलब इसमें दो word, R E D for reduction, O X for oxidation, यानी वैसा रिएक्शन जिसमें रिडक्शन भी होगा और ऑक्सीडेशन भी होगा, ठीक है, दोनों एक साथ होगा, उसको कहेंगे रेडॉक्स रिएक्शन। अब ऑक्सीडेशन क्या होता है और रिडक्शन क्या होता है? तो ऑक्सीडेशन का मतलब होता है, हम लोग सिंपल समझेंगे, ऑक्सीडेशन का मतलब होता है गेन ऑफ ऑक्सीजन और लॉस ऑफ हाइड्रोजन। ऑक्सीजन का गेन होगा और हाइड्रोजन का लॉस होगा, यानी ऑक्सीजन जुटेगा और हाइड्रोजन निकलेगा, ऑक्सीजन अंदर आएगा हाइड्रोजन बाहर जाएगा, उसको कहेंगे ऑक्सीडेशन रिएक्शन। अगला है रिडक्शन। रिडक्शन में जस्ट अपोजिट होता है ऑक्सीडेशन का। इसमें क्या होगा, ऑक्सीजन निकलेगा और हाइड्रोजन जुड़ेगा, यानी इसमें गेन ऑफ हाइड्रोजन होगा और लॉस ऑफ ऑक्सीजन होगा, ठीक है। एक एग्जांपल से समझते हैं, जैसे H two plus O two मिलकर एच टू ओ बना, तो यहाँ देखेंगे हाइड्रोजन में ऑक्सीजन जुड़ के वाटर बना, एच टू में ओ टू का गेन हुआ, यानी ऑक्सीजन का गेन हुआ, तो एच टू का क्या हो जाएगा, ऑक्सीडेशन हो जाएगा। उसी तरह ओ टू में देखेंगे तो हाइड्रोजन जुड़ा है, ऑक्सीजन में हाइड्रोजन जुड़ा है, तो ओ टू का क्या हुआ, हाइड्रोजन का गेन हुआ, तो ऑक्सीजन का यहाँ पे क्या हुआ, रिडक्शन हुआ, ठीक है। तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन मिलकर यहाँ वाटर बना, तो हाइड्रोजन का हो गया ऑक्सीडेशन, ऑक्सीजन का हो गया रिडक्शन, क्योंकि ऑक्सीजन में हाइड्रोजन जुटा है और हाइड्रोजन में ऑक्सीजन जुटा है, तो जिसमें ऑक्सीजन का गेन होगा ऑक्सीडेशन और हाइड्रोजन का गेन होगा तो रिडक्शन।
अब हम लोग इसका हम लोग डेली लाइफ में एप्लीकेशन देखें तो ऑक्सीडेशन जो होता है, रिस्पिरेशन भी एक तरह का ऑक्सीडेशन रिएक्शन है। कोरोजन, लोहे में जंग लग गया या किसी भी मेटल में ऑक्सीडेशन है। कंबशन, आग लगना इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, है ना, तो ये भी ऑक्सीडेशन है। रेंसिडिटी, ये भी ऑक्सीडेशन है। तो ये कुछ कोरोजन और रेंसिडिटी जो है इससे क्वेश्चन काफ़ी पूछता है बोर्ड में, जिसको हम लोग डिटेल में देखेंगे। कोरोजन क्या होता है? कोरोजन मतलब क्या होता है? The degradation in the property of the metal due to air and water, यानी हवा और पानी के संपर्क में जब मेटल आता है तो उसका प्रॉपर्टी जो है डिग्रेड हो जाता है, यानी वो अपना प्रॉपर्टी लॉस कर देता है, यानी वीक हो जाता है, कमजोर हो जाता है, स्ट्रेंथ उसका लॉस हो जाता है। तो this degradation in property of metal due to air and water, दोनों एक साथ याद रखना, एयर और वाटर जब एक साथ मेटल के कॉन्टैक्ट में आता है तो उसके सरफेस को धीरे धीरे खाने लगता है, डिग्रेड करने लगता है, इसी को कहते हैं कोरोजन। अब कोरोजन को कैसे बचाया जाए, यानी कोरोजन से मेटल को हम लोग कैसे बचा सकते हैं, तो प्रिवेंशन का क्या तरीका, ऑयलिंग यानी तेल लगा सकते हैं, तेल मालिश कर सकते हैं, ग्रीसिंग ग्रीस लगा सकते हैं, पेंटिंग यानी उस मेटल के ऊपर जो है पेंट कर देंगे, और गैल्वेनाइजेशन यानी जिंक का लेयर जो है उस मेटल पे अगर चढ़ा देंगे, तो इन चारों तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी मेटल को रस्टिंग से या फिर कोरोजन से बचा सकते हैं। ठीक है, अगला हम लोग देखेंगे रेंसिडिटी क्या होता है। रेंसिडिटी मतलब होता है the oxidation of food containing fat and oil, मतलब जो खाने के सामान में फैट और ऑयल प्रेजेंट होता है तो उसमें जब ऑक्सीजन जुड़ता है यानी ऑक्सीडेशन होता है, तो यही प्रोसेस को कहते हैं रेंसिडिटी, जिस कारण से खाने का टेस्ट और स्मेल चेंज हो जाता है, यानी खराब हो जाता है, खट्टा हो जाता है। ठीक है, the oxidation of food containing fat and oil is called rancidity. अब इसको कैसे प्रिवेंट करेंगे, तो इसको प्रिवेंट करने का तरीका है बाय रेफ्रिजरेशन, यानी फ्रिज में रख देंगे, फ्रिज में अगर रख देंगे खाने के सामान को ठंडा ठंडा कूल कूल रहेगा, लंबे समय तक टिका रहेगा। या इसको सनलाइट से भी दूर रख सकते हैं, गर्मी से दूर रखेंगे तो क्या होगा, हम्म, ये भी सही रहेगा और फूड रेंसिड जल्दी नहीं होगा। फ्लरिशिंग विथ नाइट्रोजन, इन खाने के पैकेट में हम लोग देखते हैं ना चिप्स कुरकुरे जो सब होता है उसमें नाइट्रोजन से पैकिंग किया जाता है, क्योंकि नाइट्रोजन अनरिएक्टिव गैस है और लंबे समय तक खाने को ऑक्सीडेशन से बचाता है। अगला है एडिंग एंटीऑक्सीडेंट, यानी एंटीऑक्सीडेंट भी डाल के, यानी एक सब्सटेंस है जिसको मैं खाने के सामान में डालेंगे तो वो क्या होगा, लंबे समय तक सेफ रहेगा और रेंसिडिटी से बचा रहेगा। एंटीऑक्सीडेंट एक रिड्यूसिंग एजेंट होता है जो खाने के सामान को रिड्यूस कर देता है, जिसके कारण जो हमारा खाने का सामान जो ऑक्सीडेशन नहीं करता है। और आखिरी देखेंगे हम लोग कि क्यों chemical reaction को बैलेंस किया जाता है। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं क्लास नाइन में आपने पढ़ा होगा law of conservation of law of conservation of mass which is given by Lavoisier. तो लेवोजियर ने क्या कहा था, किसी भी chemical reaction में total mass of reactant is equal to total mass of product. तो ये जो लॉ है, इस लॉ को वेरीफाई करने के लिए, ट्रू करने के लिए हम लोग किसी भी केमिकल इक्वेशन को बैलेंस करते हैं। तो आई होप आपको ये पूरा वन शॉट वीडियो समझ में आया होगा और बहुत ही मज़ा आया होगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।